नमस्कार, न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है। अयोध्या में बन रहे भव्य श्री राम जन्मभूमि मंदिर में गर्भगृह के निर्माण का काम पूरा हो चुका है और वहां आज पहली आरती की गई। मंदिर के बाकी हिस्सों का काम भी तेजी से चल रहा है और बताया जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवनिर्मित श्री राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह में भाग लेंगे। इस बारे में हाल ही में श्री राम मंदिर निर्माण समिति के प्रमुख श्री Nripendra Mishra ने कहा था कि राम मंदिर के भूतल का निर्माण कार्य 31 दिसंबर 2023 तक पूरा हो जाएगा। उन्होंने बताया था कि भगवान श्री राम के भव्य मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा समारोह 22 जनवरी 2024 को आयोजित किया जाएगा। प्रधानमंत्री 20 से 24 जनवरी 2024 के बीच किसी भी दिन समारोह के लिए आ सकते हैं। इस बीच अयोध्या में एक नया विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल श्री राम जन्मभूमि से सटी एक मस्जिद के मुतवल्ली यानी प्रभारी ने अयोध्या मंदिर ट्रस्ट के साथ इस मस्जिद की बिक्री का समझौता कर लिया है। हालांकि स्थानीय मुस्लिमों ने मुतवल्ली के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है और समझौते को रद्द करने की मांग की है। मुख्य शिकायतकर्ता और अयोध्या में वक्फ संपत्ति को बचाने के लिए गठित एक स्थानीय समिति अंजुमन मुहाफिज मसाजिद व मकाबिर के अध्यक्ष आजम कादरी ने कहा, मस्जिद बद्र मोहम्मद रईस के मुतवल्ली ने श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के साथ 30 लाख रुपए में बिक्री का समझौता किया है और 15 लाख रुपए अग्रिम ले लिए हैं। आजम कादरी ने बताया कि समझौता 1 सितंबर को हुआ था, लेकिन स्थानीय मुस्लिम समूहों को इसके बारे में हाल ही में पता चला। उन्होंने बताया कि मस्जिद बद्र अयोध्या के मोहल्ला पांजी टोला में स्थित है, जिसका उपयोग स्थानीय लोग रोजाना नमाज पढ़ने के लिए करते हैं। मस्जिद उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड वक्फ संख्या 1213 के साथ विधिवत पंजीकृत है और सरकारी गजट और अन्य दस्तावेजों में भी मस्जिद के रूप में इसका उल्लेख किया गया है। गुरुवार दोपहर आजम कादरी के नेतृत्व में अयोध्या के मुसलमानों के एक प्रतिनिधिमंडल ने अयोध्या के जिला अधिकारी से मुलाकात की और मस्जिद के मुतवल्ली के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने और उनके और मंदिर ट्रस्ट के बीच किए गए बिक्री समझौते को रद्द करने की मांग करते हुए ज्ञापन सौंपा। इस बीच अयोध्या के जिला अधिकारी नीतीश कुमार ने बताया, मस्जिद बद्र की बिक्री के संबंध में आवेदन मेरे कार्यालय को प्राप्त हुआ है और अपर जिला मजिस्ट्रेट प्रवर्तन अमित सिंह को मामले की जांच करने के लिए कहा गया है। राम जन्मभूमि पुलिस थाने के प्रभारी एमपी शुक्ला ने कहा कि पुलिस भी मामले की जांच कर रही है। इस बीच उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड के वरिष्ठ अधिवक्ता आफ्ताब अहमद ने बताया, केंद्रीय वक्फ अधिनियमों और उच्चतम न्यायालय द्वारा अलग अलग समय पर दिए गए विभिन्न फैसलों के अनुसार किसी को भी वक्फ संपत्तियों को बेचने, स्थानांतरित करने या उपहार में देने का अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि अयोध्या की मस्जिद बद्र को बेचने या विक्रय का समझौता करने में शामिल लोगों ने अपराध किया है और उनके कृत्य कानून के खिलाफ हैं। इस मुद्दे पर टिप्पणी के लिए मंदिर ट्रस्ट के प्रतिनिधियों से संपर्क नहीं हो सका। दूसरी ओर अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन का वक्त तो करीब आ रहा है, लेकिन दूसरी तरफ धन्नीपुर में प्रस्तावित मस्जिद और अस्पताल की आधारशिला धन की कमी के कारण अभी तक नहीं रखी जा सकी है।
इस बारे में इंडो इस्लामिक कल्चरल फाउंडेशन यानी आईआईसीएफ का कहना है कि उसके पास परियोजना के विकास शुल्क का भुगतान करने के लिए भी पैसे नहीं हैं। हम आपको बता दें कि आईआईसीएफ एक ट्रस्ट है जिसका गठन मस्जिद और अन्य सामुदायिक सुविधाओं के निर्माण के लिए किया गया है। Indo Islamic cultural foundation trust के प्रवक्ता अतहर हुसैन ने कहा, इस परियोजना में एक अस्पताल, सामुदायिक रसोई और एक मस्जिद के साथ साथ कुछ अन्य चीज़ें शामिल हैं। हमें परियोजना का नक्शा मिल गया और फिर उसे मंजूरी के लिए विकास प्राधिकरण को भेजा गया। शुरुआत में ऑनलाइन या ऑफलाइन मंजूरी को लेकर भ्रम था, जिससे प्रक्रियात्मक देरी हुई। उन्होंने उम्मीद जताई कि अगले डेढ़ महीने में मस्जिद का निर्माण शुरू करने के लिए धन जुटा लिया जाएगा। उन्होंने बताया, इसी साल फरवरी महीने में हमें पता चला कि अयोध्या विकास प्राधिकरण के बोर्ड ने परियोजना का नक्शा पास कर दिया है। फिर हमने यह जानने की कोशिश की कि इस परियोजना के लिए कितना विकास शुल्क जमा करना होगा। उन्होंने कहा, हम उम्मीद कर रहे थे कि ज़्यादा विकास शुल्क नहीं लगेगा। अनौपचारिक रूप से हमें पता चला कि पूरी परियोजना के लिए विकास शुल्क की राशि कुछ करोड़ रुपए होगी। उन्होंने कहा, चूंकि हमारे पास विकास शुल्क का भुगतान करने के लिए पर्याप्त पैसा नहीं है, इसलिए हमने अस्पताल के निर्माण को स्थगित करने का फैसला किया, क्योंकि यह पूरी परियोजना का लगभग 90% है। उन्होंने कहा, हम पहले मस्जिद का निर्माण करेंगे क्योंकि इसके लिए विकास शुल्क कम होगा। उन्होंने कहा, जब से ट्रस्ट को सार्वजनिक किया गया, मस्जिद, अस्पताल और सामुदायिक रसोई के लिए अलग अलग खाते खोले गए। फिलहाल ट्रस्ट के खाते में धनराशि लगभग 40 लाख रुपए है, जिससे हमें कार्यालय के बुनियादी खर्चे भी पूरे करने पड़ते हैं। अतहर हुसैन ने कहा, तत्काल हमारे पास विकास शुल्क जमा करने और निर्माण शुरू करने के लिए धन नहीं है। उन्होंने कहा, उम्मीद है कि अगले डेढ़ महीने में मस्जिद का निर्माण शुरू करने के लिए धन जुटा लिया जाएगा। परियोजना के लिए किसी भी प्रकार के धन जुटाने के अभियान के सवाल पर उन्होंने कहा, जब परियोजना शुरू की गई थी तो हर जगह इस परियोजना की चर्चा हो रही थी और यह सुर्खियों में थी। सौभाग्य से या दुर्भाग्य से इस परियोजना की तुलना राम मंदिर परियोजना से की गई, लेकिन हमने हमेशा कहा है कि राम मंदिर परियोजना अलग है क्योंकि यह आस्था से जुड़ा है और मंदिर के लिए धन जुटाने की तुलना हमारी परियोजना से नहीं की जानी चाहिए।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।